यकीन मानिए चिकन मटन को भी टक्कर देने वाली ये वेज कबाब आपको बहुत पसंद आएंगे। इसे हम तैयार करेंगे सोयाबीन से। बहुत ही आसान और इंस्टेंट रेसिपी है, आपको ना ज़्यादा समय लगेगा और ना ज़्यादा मेहनत। तो ज़रूर ट्राई करें, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। इसी के साथ एक डिप भी तैयार करेंगे जो इस कबाब के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, तो बिल्कुल भी रेसिपी को मिस ना करें। रेसिपी तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे soya chunks लिए हैं। 1 कप soya chunks को मैंने 1 घंटे के लिए पानी में भिगा दिया था ताकि सोया जो है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अगर आप इमीडिएटली कर रहे हैं तो 15 मिनट के लिए भी सोक कर सकते हैं गर्म पानी में, खौलते हुए पानी में आप सोयाबीन को सोक कर लें। इधर हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो है इसका पानी निकाल लेते हैं, स्क्वीज़ कर लेते हैं अच्छे से। आपको सोयाबीन के अंदर से सारा जो पानी है वो स्क्वीज़ कर लेना है ताकि अच्छे से ये ड्रेन आउट हो जाए पानी। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो soya chunks है ना रेडी हो चुके हैं। अब ये सोक्ड हैं अच्छे से और पानी वगैरह भी हमने निकाल दिया है। अब फटाफट से इसका और बेस तैयार कर लेते हैं, जो कि फ्लेवर के लिए हमें ऐड करना होगा कुछ सिंपल सी चीज़ें जो हमारे घर में ही रखी होती हैं, जैसे प्याज, लहसुन, हरा धनिया, अदरक के कुछ टुकड़े हैं और हरी मिर्ची है। हरी मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और ये बेसिक चीज़ें हैं। तो सभी रफली कटी हुई चीज़ों को हमें डाल देना है जार के अंदर, जो भी मैंने आपको दिखाया था एक साथ ही आप डाल दें। इसमें हम हरा धनिया भी ऐड कर देंगे और इन्हें हम पीस लेते हैं। हम कोशिश करेंगे पानी ना इस्तेमाल करें, अगर आपको ज़रूरत लगती है तो बहुत थोड़ा सा आप डाल सकते हैं। हम पानी इसलिए नहीं डाल रहे हैं क्योंकि इस रेसिपी में हम कहीं पे भी पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो इसलिए हमें बहुत ज़्यादा पानी वगैरह नहीं ऐड करना है। फिर हम soya chunks डाल देते हैं, जितना एक बार में आएगा उतना ही हम पीस लेते हैं और इसको एकदम फाइन पीस लेना है, जैसे कीमा होता है वैसे कर लेना है आपको। ये देखिए हमारा जो soya chunks है इसमें पिस गया मसाले के साथ में। अभी भी हमारे soya chunks बच रहे हैं तो सेम जार में ही हम पीस लेते हैं बैचेस में। तो एक बैच हमारा तैयार हो गया है, तो जितना soya chunks आएगा उतना डाल के इन्हें आपको पीस लेना है। तो एक बार में नहीं पिसेगा तो आप थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से पीस लें और इसका एकदम कीमा आपको तैयार कर लेना है। ये देखिए हमारा जो soya chunks का कीमा है तैयार हो गया है। अब आपको इसमें कुछ मसाले डालने हैं, जैसे कि सबसे पहले हम यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देते हैं। इसी के साथ डाल देते हैं लाल मिर्च का पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। 2 छोटे चम्मच डाल देते हैं प्याज का और लहसुन का पाउडर। ये पाउडर है मेरे पास में इसलिए मैंने ऐड किया है, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें। साथ ही में थोड़ी सी Chilli flakes भी डाल देते हैं, इनसे थोड़ा फ्लेवर इन्हेंस हो जाता है। इसी के साथ डाल देते हैं Mint powder. Mint powder आप ज़रूर इस्तेमाल करें, इससे आपकी ये जो कबाब से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। फिर मैंने नमक डाल दिया इसमें स्वाद के हिसाब से और चावल का आटा हम डाल देते हैं। 3 बड़े चम्मच हमें डालना है चावल का आटा। चावल के आटे से काफ़ी क्रिस्पीनेस आ जाती है। साथ ही में डाल देते हैं कॉर्नफ्लोर। 2 बड़े चम्मच आप कॉर्नफ्लोर डाल दें। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो फिर चावल का आटा ही डाल दें आप 5 बड़े चम्मच, और अच्छे से आपको मिक्स कर लेना होगा। इसमें हम पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे, तो पहले आप इसे मिक्स कर लें। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप या तो चावल का आटा फिर और डाल सकते हैं, अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है उसमें तो ही डालें आप, लेकिन मैंने यहाँ पे एकदम परफेक्ट मात्रा में डाला है तो मुझे यहाँ पे ज़रूरत नहीं लगेगी, ना पानी की लगेगी ज़रूरत, ना ही कुछ फ्लोर ऐड करने की। तो आप देख सकते हैं अच्छे से हमने मिक्स कर लिया सभी चीज़ों को और यहाँ पे ना तो मुझे पानी की ज़रूरत लगी और ना ही चावल के आटे की। तो एकदम परफेक्ट अमाउंट में हमने ऐड किया था। ये देखिए, अगर आपका मिक्स बहुत ज़्यादा गीला है तो ही आप कोई फ्लोर ऐड करें, या फिर अगर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप हल्का सा पानी का छिड़का करके डालें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से ये जो हमारा बाइंड हो रहा है एकदम परफेक्टली बन रहा है। मैंने इसे थोड़ा हाथों में देखिए बिल्कुल डो जैसे बन रहा है। तो अब हम फटाफट से जो है इसके कबाब्स बना लेंगे। आप अपने पसंद के जैसे चाहें बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे आइसक्रीम की स्टिक्स ली हैं और इसमें हम कबाब को सेट कर देते हैं। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही ईजीली इसमें सेट हो जाएगा। ये देखिए बहुत ज़्यादा आप प्रेस नहीं करें, जैसे ही वो आइसक्रीम पे लग जाए तो फटाफट से बस आप इसको अलग प्लेट में रख दें, ताकि ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा बार बार करेंगे आप सेट हाथों से तो वो निकलेगा। तो बस जैसे ही सेट हो जाए तो आप इन्हें अलग रख दें। इसके बाद ये जो बचा हुआ मिक्स है ना, मैं इसके एकदम राउंड शेप के जो सिंपल वाले टिक्की वाले कबाब्स होते हैं वैसे बना दूंगी। ये देखिए बहुत ही सिंपल है इसे बनाना। अगर आप ज़्यादा पतला रखेंगे तो ये ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और अगर आप थोड़ा मोटा रखेंगे तो अंदर से थोड़ा सा वो सॉफ्ट रहेगा और बाहर से क्रिस्पी रहेगा। बस ये देखिए इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो कुछ मैंने देखिए गोल बना लिए, कुछ मैंने आइसक्रीम के स्टिक में लगा के बना लिए। तो जैसे आपको पसंद है आप वैसे बना सकते हैं। अगर आपके घर में मेहमान आ रहे हैं ना तो आप इस तरह से आइसक्रीम के स्टिक में लगाकर सर्व करेंगे ना तो दिखने में थोड़े टेम्पटिंग लगेंगे और बहुत ही अच्छे से प्रेजेंट कर सकते हैं आप इसे। देखिए एक तरफ से जब ये फ्राई हो जाएंगे तो इन्हें हम पलट देते हैं और फटाफट से दोनों तरफ से फ्राई कर लेते हैं। इन्हें फ्राई होने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, गैस को हल्का करके ही फ्राई करें। ये SoyaKabab है तो ऊपर से थोड़े से डार्क हो जाते हैं और अच्छे से आपको फ्राई करना होगा हल्की आंच पे। तो बस फटाफट से निकाल लेते हैं। हार्डली इन्हें पाँच ही मिनट लगे हैं फ्राई होने में। सेम पैन में ये टिक्की वाले कबाब भी फ्राई कर लेते हैं। कम तेल में अगर आप फ्राई करना चाहते हैं तो बस हल्का सा पैन में ऑयल डालें, एक दो चम्मच जितना, और बस शैलो फ्राई कर लें आप, या फिर एयर फ्राई भी कर सकते हैं। इधर हम तैयार कर लेते हैं डिप। मैं यहाँ पे चटनी ना बना के डिप तैयार कर रही हूँ दही की। ये फ्रेश दही है और दही आपकी थोड़ी थिक होगी तो अच्छा है, या फिर हंग कर्ड भी ले सकते हैं। थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया इसमें, बहुत थोड़ा सा डालें, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं डालें। फिर इसका में आपको डाल देना है Mint powder. तो ये पुदीने का पाउडर है। अगर आपके पास फ्रेश पुदीना है तो हल्का सा पीस के और आप डालेंगे तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने पाउडर का इस्तेमाल किया, ये भी बहुत अच्छा लगता है। तो अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आपको थोड़ा स्वीटर पसंद है, बहुत ही लाइट सी स्वीटनेस पसंद है ना अपने डिप में, तो आप हल्का सा चीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं। उससे थोड़ा सा ना मायोनीज़ वाला फ्लेवर सा आएगा, मतलब टेस्ट आएगा आपको। ये देखिए हमारी दही की बहुत ही टेस्टी डिप जो है तैयार हो गई है और कबाब के साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है।
इधर हमारे सोयाबीन के वेज कबाब भी बिल्कुल तैयार हैं। आप इसे रमज़ान के टाइम बना सकते हैं, इफ्तारी वगैरह में बना सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और झटपट भी बन जाते हैं और डिप के साथ तो ये एकदम सोने पे सुहागा हो गया है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।
वीडियोस पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर किया करें और आपके इस सपोर्ट के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। अभी के लिए बाय।